एक बार फिर से स्वागत है Ghatna Chakra में आपका। हम चर्चा कर रहे हैं जो क्रिकेट में मैच फिक्सिंग के आरोप में तीन खिलाड़ी जेल गए हैं, ग्यारह बुकीज भी उनके साथ गिरफ्तार किए गए हैं, श्रीशांत भी उसमें शामिल हैं। और आपको हम बीसीसीआई के जो अधिकारी हैं उन्होंने क्या कहा है वो आपको हम सुनाते हैं।
Is rather shocking for us. और बीसीसीआई हमेशा अपनी स्टैंड उन्होंने जारी की है कि हम किसी तरह की क्रिकेट, क्लीन क्रिकेट के लिए हम हैं और या तो एंटी डोपिंग या एंटी करप्शन के बारे में हमने सख्त स्टेप्स लिए हैं।
अवधेश जी, ये पहली बार वैसे नहीं है, ये फिक्सिंग के आरोप लगे हैं, लेकिन तीन खिलाड़ी जेल गए,
जी। तीन के साथ साथ आठ बुकीज भी जेल गए हैं, ग्यारह ग्यारह सॉरी आठ और तीन ग्यारह बुकीज हो गए, तो ये कुल चौदह लोग गए हैं।
ग्यारह बुकीज, जी।
इसको तीन दृष्टियों से देखिए। सबसे पहला, जिस देश में सरकारी पद बिक रहे हों, जिस देश में आपके प्राकृतिक संसाधन जो है वो लूटे जा रहे हो, बिक रहे हों, जिस देश में सरकारी नीतियाँ बनवाने के लिए पैसे दिए जा रहे हो, आर्थिक नीतियाँ उस ढंग से बन रही हो, जिस देश में मंत्री स्वयं घूस ले रहे हो या अपने लोगों के द्वारा घूस जो है अपने घर पहुंचवा रहे हो या फिर अपने बाल बच्चों रिश्तेदारों के नाम पर कंपनियाँ बना करके सरकार के अंदर से लाभ उठा रहे हो, जब चारों तरफ ये माहौल है, उसमें हम एक खिलाड़ी से सत्य हरिश्चंद्र बनने की कामना की कल्पना करें तो ये कैसे संभव है? जब समाज में सारे प्रभावी लोग, सारे नहीं भी कहें तो प्रभावी लोग, अगर, अगर उनका आचरण अगर भ्रष्ट है तो हम अपने खिलाड़ियों से बिल्कुल सोचे कि ये ईमानदार रहेंगे, कैसे होगा? दूसरी बात कि क्या आईपीएल जैसा आयोजन, जिसको कि मैं एक तो मैं कहता हूँ इंडियन परवर्सन लीग, इसको मैं कभी भी उनका जो नाम है नहीं बोलता हूँ और कई बार इससे आगे जाके एक शब्द प्रयोग करता हूँ जिस पर लोग बड़ा आपत्ति होती है करते हैं कि इंडियन प्रोस्टिट्यूशन प्रोस्टिट्यूशन लीग भी है ये। आईपीएल में जहाँ के खिलाड़ी नीलाम होते हो जिस खेल में, जहाँ सुरा और सुंदरी का ऐसा माने नंगा जो है नृत्य होता हो, खासकर खेल के बाद की पार्टियों में जिनकी कथाएँ अखबारों में आती रहती हैं, जहाँ चीयर, चीयर लीडर्स को, चीयर्स लीडर को बुला करके, चीयर लीडर्स को बुला करके आप अर्ध, आप वहाँ डांस करा रहे हो, झूम को खेल कैसे है? वो तो एक फटाफट मैजिक है। अब उस जादू में जब वो देखते हैं और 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 वो उन, वो टीम कौन सी है, क्या किसी देश की है, क्या किसी राज्य की है, जिनने ज्यादा बोली लगाई दिलीप जी, उनने टीम खरीदी है। तो अब खिलाड़ी देखता है कि ये तो ये भी पैसा कमा रहे हैं, चीयर लीडर्स भी है, रात में मौज मस्ती करो, 20 ओवर का खेल खेलो, तो उसमें अगर थोड़ा बहुत इस मैजिक में हम फिक्स ही कर दें न तो <clears throat> इससे हमको अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड में अंतर आना है, न इससे हमारे देश को कोई समस्या है, तो चारों तरफ ये चल रहा है। तीसरी बात जो आपने कही कि क्रिकेट में पहली बार नहीं, ठीक बात है, 2000 में पहली बार भारत में भारत में ही, वैसे तो पाकि उन्नीस सौ चौरानवे में ही सलीम मलिक पाकिस्तान पर पहली बार फिक्सिंग का आरोप लगा था और उस समय जो ऑस्ट्रेलियाई टीम गई थी उसमें मार्गवा, मार्कवा पर और खासकर शेन वार्न पर आरोप लगा था कि उन लोगों ने पैसे लेके बॉलिंग की, हालांकि वो बाद में सच, बाद में सच साबित नहीं हुआ। लेकिन सबसे बड़ा जो मैच फिक्सिंग का कांड हुआ था दुनिया के लिए वो था 2000 में, जबकि हांसी क्रोनिए जो उस समय, अब तो उनकी मृत्यु हो गई एक दुखद दुर्घटना में, हांसी क्रोनिए दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेट, दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम के कैप्टन थे। जब यहाँ ये भेद खुला और पुलिस ने पहली बार जो है दिल्ली पुलिस ने ही उसका भी खुलासा किया था, तो यहाँ तो उन्होंने अस्वीकार किया, लेकिन बाद में जा करके उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में स्वीकार किया कि हाँ बुकी से मैंने पैसे लिए थे। और फिर वहाँ के क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को जाके मुझे जहाँ तक याद आ रहा है दस साढ़े दस हजार जो डॉलर था वो वापस किया था और उन्होंने कुछ कहानियां बताई थी। लेकिन उस वो जो मैच फिक्सिंग था वो उसमें सत्य कम था, वो पुलिस ने उसको बहुत बड़ा जरूर बनाया, लेकिन जांच से पता चल रहा था कि बुकीज कोशिश कर रहे थे, पहुंच भी रहे थे, कुछ गिफ्ट भी दे रहे थे, लेकिन चाहे वो अजहरुद्दीन का नाम हो, अजय जडेजा का भी नाम आया था, वो ऐसा कोई मैच नहीं निकला था जिसमें फिक्स हो। लेकिन फिर भी ये पता चला उस समय से कि दुनिया में जो अंडरवर्ल्ड है, बुकीज हैं, पैसे कमाने वाले हैं, वो चारों तरफ से क्रिकेट को अपने अनुसार भी, अगर खिलाड़ी नहीं भी तैयार है तो मैच को, खिलाड़ी को बेचते हैं और पूरी कोशिश करते हैं। तो ये एक भयानक जाल फैला हुआ था। और उस समय
ये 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 अवधेश जी, जो मैं आपके पास वापस आता हूँ क्योंकि बड़े अहम सवाल हैं कि पूरी जो ये प्रक्रिया है धर्मनी साहब, IPL जिसे कहते हैं इन्वर्सन इंडियन परवर्जन लीग या कोई भी नाम दे, पाप लीग, अलग अलग नाम से, कहीं ना कहीं क्रिकेट जो कि एक बड़ा देश का सबसे बड़ा वर्ग इसे देखने के लिए हमेशा, चाहे वो किसी क्षेत्र के हों, किसी भी वर्ग से हो, किसी भी धर्म से हो, क्रिकेट इतना पॉपुलर गेम और उसकी जिस तरह के फॉर्मेट को आपने जन्म दिया है, क्या इस फॉर्मेट के बुनियाद में ही वो समस्या थी?
देखिए, जो भी बात आई है सामने, आप भी जानते हैं कि इंडियन प्रीमियर लीग जो ये नाम दिया गया है, इस सारे के सारे आयोजन के अंदर एंटरटेनमेंट है।
जी। जी।
और एंटरटेनमेंट उस खेल को लेकर है जो जेंटलमैन गेम के नाम से जाना जाता रहा है,
जी।
जिसमें टेक्निक, जिसमें एक जिसे कहते हैं ना जेंटलमैन स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नजर आती थी, खिलाड़ियों के अंदर एक बहुत अच्छे भाव था और एक बहुत अच्छी गेम के रूप में इसको देखा जाता था। यही कारण था कि ये धीरे धीरे पॉपुलर हुई। इसका छोटा छोटा वर्जन शुरू हुआ, पहले ओडीआई शुरू हुआ, वनडे क्रिकेट शुरू हुआ, और उसके बाद अब इसको और छोटा करके तीन घंटे का, जैसे पिक्चर में, पिक्चर हॉल में तीन घंटे का शो होता है, वैसे तीन घंटे का शो दिखाकर लोगों को एंटरटेन करने की प्रक्रिया चली है। और उस एंटरटेनमेंट करने में, जैसे सिनेमा के अंदर डायरेक्टर अपने अपने ढंग से एंटरटेन मसाला डालता है, वैसे ही आईपीएल के अंदर मसाला डल रहा है।
मसाला उसमें।
अब उसमें चाहे वो
It's not a game, it's it's entertainment show.
it is it is entertainment show and
आप ये नहीं, ये खेल अब नहीं है, जो आईपीएल है ये मनोरंजन का, तीन घंटे का मनोरंजन का वो शो है।
ये पूरा एंटरटेनमेंट शो है। बिल्कुल बिल्कुल। इसको अगर कोई ये समझता है कि कोई क्रिकेट हो रही है तो वो मेरे को लगता है बहुत बड़ी गलतफहमी में है।
जी।
कारण यह है कि तीन घंटे में उन्होंने मैच खत्म करना है और तीन घंटे बीस बीस ओवर में किसी खिलाड़ी की ना तो योग्यता पता लगती है और ना ही बीस बीस ओवर के अंदर पूरी टीम की जो आपकी प्रतिभा है वो उभर कर सामने आती है। मुझे लगता है कि जिस प्रकार वो चीयर गर्ल्स के द्वारा वहां पर प्रदर्शन किया जाता है, छोटे-छोटे कपड़ों में प्रदर्शन किया जाता है, एक भौंडा प्रदर्शन जो वहां पर हो रहा है, वो अगर आप क्रिकेट से जोड़कर देखेंगे तो मुझे लगता है अपन शुरू में ही कहीं गलती करेंगे। और जिस, जैसे अभी अवधेश जी ने कहा, मैं बिल्कुल सहमत हूं, जब खिलाड़ियों का ही ऑक्शन शुरू हो गया, उनकी बोली शुरू हो गई, वो बिकने शुरू हो गए मार्केट के अंदर, तो उसके
अब ये देखिए कि जो जो बात जो बात आप ये बिकने वाली बात तो उसके बाद आती है। जो टीम है वो किनका है?
टीम भी वो बड़े बड़े, आप देखिए ना, आप चाहे वो, हाँ, चाहे चाहे, चाहे किंग फिशर, किंग फिशर है,
टीम मुकेश मुकेश अंबानी की पत्नी है नीता अंबानी, शाहरुख खान है, प्रीति जिंटा है,
किंग किंग फिशर के हाँ, हाँ,
शिल्पा शेट्टी हैं, वो लोग हैं जिनका क्रिकेट से सीधा सीधा अगर देखें कोई संबंध नहीं है, जिनका खेल से संबंध नहीं है।
कोई संबंध नहीं है। और
अवधेश जी, यहां पे मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जो इस खेल की, आईपीएल की जो बुनियाद है, उस बुनियाद में ही इन तमाम चीजों की स्वाभाविक संरचना है उसमें।
जी। मैंने यही कहा है, देखिए ये केवल मनोरंजन नहीं है, एक उन्माद जिसको कहते हैं ना, उत्तेजना पैदा करने वाला मनोरंजन है, जिसमें एक साथ फटाफट क्रिकेट, झूमती हुई लड़कियाँ, शाम को पार्टियाँ, उसमें शराब, उसमें डांस, एक पूरी उत्तेजना। तो ये बाजार का जो एकदम आप जानते हैं कि जो प्रचंड पूंजीवाद होता है, जिसको रैबिट कैपिटलिज्म कहते हैं, वो जब अनेक प्रकार के उसमें एक ऐसी स्थिति आती है जब उद्योगों में मेहनत करना, परिश्रम करना, उससे परे हट के जिनके पास पैसे हो जाते हैं, वो कैसे मनुष्य की भावनाओं का शोषण करे, उनके अंदर उत्तेजना उन्माद पैदा करके उनके जेब से पैसा ले। ये प्रचंड पूंजीवाद हमारे देश में आईपीएल के रूप में अपने भयानक डैना फैलाए हुए राक्षस की तरह आया है। वहाँ से आप कोई भी उम्मीद करेंगे, हमारा समाज आज ऐसी स्थिति में पहुँच गया है ज...
लेकिन आप अवधेश जी, मैं जो सवाल था जो बीसीसीआई और बीसीसीआई अगर इस खेल का को ऑर्गेनाइज करवाती है तो जिस तरह से इसे निजी हाथों के द्वारा और जिस तरह से पूरा एक खेल, ये खेल है वाकई, ये मनोरंजन ही सिर्फ़ है या इसके पीछे पैसे
<laughs>
नहीं, ये भी खेल है।
का, इसके पीछे पैसे का एक बहुत बड़ा घालमेल है।
नहीं, मुझे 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 ये लगता है, अब मैं छोटी सी बात एक,
क्योंकि मैं इसको आप आ, एक है क्रिकेट, दूसरा है मनोरंजन और तीसरा है खेल, और खेल खेल और मनोरंजन के पीछे जो पैसे का खेल है,
नहीं, मैं इसमें एक छोटी सी, एक छोटी सी बात ज़रूर कहूँगा। नहीं, जो जो बात आप कह रहे हैं, हाँ, बस पैसे का खेल है। अब आपने बिल्कुल ठीक,
जो पैसे का खेल है।
नहीं, ये
ये खेल जो है
जी।
ये ये पैसे का भी केवल खेल नहीं है।
पैसे का है।
देखिए, पैसा से तो आप कुछ भी कर्म कुकर्म कराते हैं, लेकिन ये तो न शुद्ध खेल है न शुद्ध मनोरंजन है। मैं ये कह रहा हूँ ना कि जैसे मनुष्य के अंदर, मैं एक सोनपुर मेले में एक बार हम लोग गए थे, वहाँ कैबरे में बड़ी भीड़ लगती थी। हम लोगों ने सोचा क्यों, जब हमने टिकट कटाया तो देखा कि ये स्टेज पर डांस करने वाली लड़कियाँ अपने कपड़े उतार लेती है और बूढ़े जवान सब अंदर कूदते हैं, सीटी मार रहे हैं और कुछ नहीं करती थी और नाचती थी। तो आप पैसे का तो होता है, लेकिन उसके पीछे की भावना को आप देखिए कि वो केवल मान लो चलो पैसे की भी एक सीमा है खेल की, इसने तो आईपीएल ने न तो किसी खेल की मर्यादा रहने दी, न मनोरंजन की मर्यादा रहने दी, न बीसीसीआई के विधान की मर्यादा रहने दी, न क्रिकेट, हालाँकि सो कॉल्ड जेंटलमैन उसको कहा जाता है, वो रहा होगा कभी, और हम, मैं भी एक समय क्रिकेट पर खूब लिखता था, उसको देखता भी था, लेकिन मैं उस समय भी वनडे आने के बाद महसूस मैं कर रहा था कि धीरे धीरे ये जो वनडे है ये हाफ डे में भी चेंज होगा, और जैसे जैसे लिबरलाइजेशन का दौर हमारे देश में बढ़ेगा समाज को जल्दी।
अवधेश जी, अवधेश अवधेश जी, जो मेरा सवाल है, जो मैं इसको, चूँकि पैसे का खेल का मतलब मेरा सीधा सीधा सवाल है कि क्या मनी लॉन्ड्रिंग जैसे चीज़ों का इस खेल के ज़रिए इस्तेमाल हो रहा है क्या?
इसके पहले अध्यक्ष जो हैं उन पर कितने आरोप हैं अभी तक जाँच चल रही है, उनके विरुद्ध मनी लॉन्ड्रिंग का भी है, उनके विरुद्ध इनकम टैक्स का भी है, उनके विरुद्ध और भी बहुत सारे क्राइम की जाँच है। आपने स्वयं देखा कि शशि थरूर जब मंत्री थे तो केरल की जो वो टीम थी उसको खरीदवाने के लिए अपनी उस समय पत्नी भी नहीं थी, उस समय तो उनकी प्रेमिका ही थी, आज पत्नी है, उनके नाम पर कैसे हो। और बहुत सारे जो ब्लैक मनी है अत्यधिक ऑक्शन करके, और उसमें से वो व्हाइट का भी काम इसमें से चल रहा है पूरे देश में। और उस समय आप जानते ही हैं जब पहली बार जो हंगामा हुआ था तो हमारे देश का एक टीवी चैनल है, उस टीवी चैनल में शाहरुख खान के पैसे आने की भी बात थी और था कि आईपीएल के जरिए आया है, लेकिन वो व्हाइट नहीं है। अब वो प्राइम मिनिस्टर ने दुर्भाग्य से हमारे प्रधानमंत्री ने इसको समझने के लिए जब हंगामा हुआ, जाँच शुरू हुई, तो उन्हीं से सुझाव लिया कि आईपीएल क्या है। तो ये तो इस समय आप इस ये, ये सारी स्थितियाँ हैं, इसमें पैसे से संबंधित जितने भी अपराध हो सकते हैं सीधे।
आप ये देखिए कि अगर आप बीसीसीआई को देखिए, बीसीसीआई के अलग अलग जो स्टेट चैप्टर्स हैं उसको देखिए, कहीं लालू प्रसाद यादव उसमें जुड़े हुए हैं, कहीं अरुण जेटली जी जुड़े हुए हैं, कहीं अनुराग ठाकुर जुड़े हुए हैं, कहीं राजीव शुक्ला घुसे हुए हैं, कहीं शरद पवार आगे पड़े हुए हैं।
राजीव शुक्ला राजीव शुक्ला तो चेयरमैन है आईपीएल के।
मैं मैं तमाम चीज देखें आप इसकी, और दूसरी तरफ़ देखें फिल्म स्टार्स, बिजनेसमैन उसमें घुसे हुए हैं। तीसरी तरफ़ देखें जो ब्रॉडकास्टर्स में अलग अलग जो कंपनीज़ हैं, कॉरपोरेट्स हैं, उसको आप देखें। और ये तमाम चीजें कहीं ना कहीं खेल को तो बहुत पीछे छोड़ देता है, कई बड़े सवाल खड़े करते हैं, उसका एक छोटा सा नमूना भर ये फिक्सिंग है क्या?
छोटा सा नमूना तो हम नहीं कहेंगे, क्योंकि मान लीजिए कुल मिलाकर के अगर पचास हजार एक लाख करोड़ का से ज्यादा का बारह न्यारा इसमें हो जाता है तो ये बिल्कुल छोटा खेल नहीं कहा जा सकता। आप जानते ही हैं कई राज्यों के बजट इतने नहीं है, तो इसीलिए ये छोटा खेल तो हम नहीं मान सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने अपने तीन पहलू में पहला नहीं, छोटे मोहरे भी नहीं है भाई, ये ये कौन छोटा है इसमें जो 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 सारे ये खरीद रहे हैं।
ये ये छोटे मोहरे हैं क्या? ये तो करने वाले हैं, लेकिन करवाने वाले जो लोग हैं,
देखिए ये मैच फिक्सिंग जो है, ये तो इस समय अब मैच फिक्सिंग नहीं, इसको spot-fixing बोलते हैं कि एक खिलाड़ी से हमने बात की कि भैया तू बाकी तो तुम पूरा खेलो, हमको उससे मतलब नहीं है, लेकिन ऐसे कुछ ओवर हो हमारे अनुसार, उसमें खूब रन दे दो तेरह चौदह, उसमें दो वाइड फेंक दो, और उसके आ-, आप देखेंगे ना कि देखिए इसका तो पूरा एक आध लाख करोड़ तो मान लीजिए एक आयोजन में होता है, लेकिन इसमें जो बुकीज का पूरी दुनिया भर में जो वो है वो कई कई लाख करोड़ तक का खेल हो जा रहा है, तो इसलिए छोटे पैसे का नहीं है। लेकिन वो जो एक खिलाड़ी है असल में केंद्र में तो वही होगा ना, तो केंद्र में चूँकि वो है, वो अगर एक बॉल बुकीज के अनुसार डाल दिया, मुझे ये लगता है दिलीप जी कि ठीक से इसमें जाँच हो तो ये कुछ जो मालिक हैं ये टीमों के ना, वो भी कुछ ऐसा करवाते होंगे।
मालिक या फिर बीसीसीआई में जिस तरह से ललित मोदी आज बाहर है देश से, जिसने इस पूरी चीज आईपीएल की पूरी जो आज जो संरचना है, जो आज पूरी जिसमें आप चीयर लीडर से लेके और तमाम उसमें मनोरंजन के मसाले डाले गए हैं, वो भी आज देश से बाहर हैं।
वो वो तो इसलिए बाहर हैं दिलीप जी कि आप सत्ता को निकट से जानते हैं, उन्होंने सीधे सत्ता से जुड़े हुए उन लोगों से टकराव ले लिया और जो जो जितना पैसा इन लोगों को चाहिए था वो नहीं मिला। उन्होंने बहुत सारी बातें इन लोगों की नहीं मानी कि जितने किसी किसी टीम में जितना
फिर तो ये एक बहुत बड़ा जिसे कहते हैं दानव के तरह है, जिसमें कि अब सत्ता के जो जो खिलाड़ी हैं वो भी उनका सीधा सीधा भागीदारी है।
मैं आपके देश में ये लंबे समय से हम लोग कह रहे हैं कि यहाँ पैसे वालों का, राजनेताओं का, नौकरशाहों के बीच जो एक दुर्भिसंधि है वो हर जगह दिख रही है और उन सबसे जुड़े हुए जो दलाल है, जो बुकीज हैं, जो अंडरवर्ल्ड है, उन सारे के लिए ये बहुत एक, एक ऐसा आईपीएल आयोजन हो गया है कि उसमें से ये बिना परिश्रम किए हुए, बिना कोई उद्योग लगाए हुए और ये व्हाइट भी मनी बना सकते हैं इसमें से। तो आप जानते हैं कि सभी जितने प्रभावी लोग हैं सबकी कोशिश हो रही है, लेकिन जब स्वार्थ की टकराहट होती है ना तो कुछ बातें बाहर आती है। मुझे तो यह लगता है कि कहीं किसी के कारण किसी को हिस्से कम मिला होगा, ठीक से अगर जांच होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि इस समय दिल्ली पुलिस के कमिश्नर पर कई आरोप थे और ये सब छोटी सी चीजें आप ले आते हैं तो चार दिन पांच दिन तक अखबार टीवी यही सुर्खियां रहेंगी, बाकी छुपेंगी। तो कोई ना कोई इसमें जैसे ललित मोदी को बाहर निकालने वाले लोग थे, कहीं ना कहीं से उन्हीं के अंदर से ये सब चीजें आवाज आई है। लेकिन आप जो प्रश्न कर रहे हैं कि क्या ये ये आप समझिए कि ये हमारे देश के लिए कितना बड़ा कलंक है, हमारा समाज किस ओर जा रहा है। इस देश में पैसे वाले, इस देश में अपना प्रभाव रखने वाले सरकारों पर और इसके पीछे से खेल करने वाले आखिर कैसे हमारे देश को, हमारी भावनाओं का शोषण करके हमें लूट रहे हैं।
जी।
तो हम तो समझते हैं कि ये एक उपनिवेश होता है जो कि सीधा शासन करता है। ये जो एक सांस्कृतिक उपनिवेश है, उपनिवेश है, यहाँ संस्कृति से मतलब हमारी अर्थव्यवस्था भी, हमारी जीवन शैली भी, हमारी भाषा भी, हमारी रहन सहन भी, उन सब पर एक साथ हमला करके और हमारे अंदर के सारे धन को वो अपने पास बटोरने के लिए वो राक्षस की तरह सारी कोशिशें कर रहे हैं।
जी अवधेश जी, मैं आपके पास वापस आता हूं।
इसलिए फिक्सिंग केवल फिक्सिंग नहीं है।
धर्मानी जी, कई सारी चीजें निकल के आ रही हैं और ये चीजें कोई नई नहीं है। इस पे ऑफ रिकॉर्ड लोग बहस करते हैं। आईपीएल जिस तरह से आ, पूरी चीजें लगातार विवाद में रहा है, किसी न किसी वजह से विवाद में है, किसी न किसी वजह से सवाल के घेरे में है, किसी न किसी वजह से देश के में मनी लॉन्ड्रिंग से लेके और फिक्सिंग तक की बात इसमें सामने आती रही। किसी न किसी तरह से आप देखेंगे सत्ता का और क्रिकेट का और बहुत सारे घालमेल तालमेल सीधे सीधे देखने को मिल रहे हैं। आखिर इससे निकलने का भी तो कोई रास्ता होना चाहिए।
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, ये क्रिकेट ही नहीं है। इस देश के अंदर राजनेताओं ने जितने भी हमारे और भी खेल हैं, चाहे हॉकी है, चाहे कोई और खेल भी हैं, उनमें जैसे आर्चरी है, उसमें उनकी जो नियंत्रण करने वाली बॉडीज़ हैं, उसमें पूरा उनका हस्तक्षेप है। उनकी बॉडीज़ के वो प्रधान हैं, उनको खेलना आता है या नहीं आता उसके वो प्रधान है। अब IPL की तर्ज पर हॉकी के लिए भी आपको पता है प्रीमियर लीग शुरू होने वाली है, उसमें भी पैसा डालने की पूरा का पूरा जो योजना है तैयार हो चुकी है। अब सवाल यह है कि अभी पिछले दिनों बहुत ही ज़्यादा पूरे विश्व के अंदर सबसे ज़्यादा अगर किसी खिलाड़ी की, कहीं खिलाड़ियों को कोई बोर्ड देता है तो बीसीसीआई है। उन्होंने पूरे वर्ष का ही नहीं पूरे जीवन का इन खिलाड़ियों के लिए बंदोबस्त किया है, पेंशन तक लगा दी है। आप हैरान होंगे कि उन्होंने कैटेगरी बनाई है ए बी सी, और उस कैटेगरी में जो लोग रहेंगे वो खेल रहे हैं या नहीं खेल रहे हैं उसके बाद भी उनको एक साल में इतना पैसा मिलेगा। फिक्स पैसा है और अच्छा पैसा है, लाखों करोड़ों में पैसा है। उसके बाद भी इस प्रकार का जो चल रहा है इसके पीछे कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है,
क्या आपको, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ अवधेश जी से आपसे, क्या आपको लगता है कि सिर्फ़ खिलाड़ी इसमें शामिल है?
नहीं, मेरा ये मानना नहीं है। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं, मैं अब अब इसमें इसमें
या जो पकड़े गए हैं वो सिर्फ़ उनके पिता कह रहे हैं कि ये साजिश हुआ है, किसने साजिश कर?
उसमें मैं, नहीं, उसमें साजिश की बात नहीं है। बात यह है कि साजिश में किसने उनके यहां पर इंडिकेट करने के लिए तॉवल किसने फंसाया? वो तो उसने श्रीशांत ने खुद फंसाया, बातचीत उन्होंने खुद करी जो रिकॉर्डेड है पुलिस के पास। ये सब बाद की बातें हैं, ये अपने अपना जो खाने, मेरे को लगता है कि जो डी का, जो डी कंपनी है, जो दाऊद इब्राहिम की कंपनी है, जिसके ऊपर पूरा पूरा लोगों का इशारा जाता है।
सिर्फ़ खिलाड़ी शामिल नहीं है, आप खिलाड़ी और बुकीज नहीं है। जिस
मैं आपको बताता हूं, जो एक पहले एक प्रक्रिया थी, क्योंकि हरियाणा में ये जो भिवानी से लेकर और ये जो पूरी बेल्ट है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये सट्टा लगता है। पहले ये मैच को लेकर लगता था कि कौन जीतेगा, ये यहां तक सीमित था कि वो जीतेगा या एक्स जीतेगा या वाई जीतेगा, वहां तक ये सीमित था। अब ये बॉल टू बॉल हो गया है, और जब से ये बॉल टू बॉल हुआ है तब से ये एक ओवर उनके हिसाब से फेंको, उसके लिए जैसे अभी बात आई है 40 लाख रुपया एक ओवर उनके हिसाब से फेंकने का अगर मिलता है, तो आप सोच सकते हैं कि कितना बड़ा गेम प्लान है ये, कि 40 लाख अगर वो बॉलर को दे रहे हैं और 20 लाख एडवांस दे रहे हैं, ये जो बात सामने निकल कर आई है, तो आप सोचिए कि कितना बड़ा स्टेक है इसके अंदर लगा हुआ।
जी।
और ये जो स्टेक है, मुझे लगता है कि जब बिल्कुल ठीक बात है कि जहां पर पैसा लगा हुआ है वहां पर राजनीतिक लोगों का हस्तक्षेप ना हो, उनका संरक्षण ना हो, ये इस देश में संभव नहीं है।
आप ये कह रहे हैं कि इसका मतलब जो सत्ता में और खेल में जो घुसे हुए हैं कहीं ना कहीं
इसके माध्यम से आपको मालूम है, अभी बात आई है ना कि जो बीसीसीआई के पहले प्रधान हैं उनके खिलाफ कितनी जांच चल रही है, कितना कुछ निकल के आना चाहिए था। जांच आपको आप, आपके सामने ही है ना, कितना कितना निकल के आया।
IPL के। जी, जो कमिश्नर थे
हमारे हमारे को लगता है कि यहां पर बस जांच एक बिठा दी जाती है, साल भर बाद लोग भूल जाते हैं, बात वहीं खत्म हो जाती है। क्या हुआ, मोदी जी कैसे चले गए बाहर?
जी।
आखिर ललित मोदी ने ये शुरू किया, सब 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 कंट्रोल कर रहे हैं।
और वहाँ बैठ के वो आराम से तमाम चीज़ें कर रहे हैं।
अब ये जो स्थिति है, अब आप जैसे अभी हम हम बात कर रहे थे, फिक्सिंग शुरू हुई थी पिचानवे में शुरू हुई थी, वो बात सामने निकल के नहीं आई। 2000 में हुई, साउथ अफ्रीका ने, दक्षिण अफ्रीका ने अपने जो उनकी अब डेथ हो गई, लेकिन उनको आजीवन बैन लगाया। लेकिन हमारे यहाँ क्या हुआ, अजरुद्दीन मेंबर पार्लियामेंट बन गए, अजय जडेजा पर चार साल का बैन लगा। क्यों? जब तक आप इसके ऊपर पूरी तरह से नियंत्रण करने के लिए पूरी तरह से अपना मन, मन नहीं बनाएँगे और उसके ऊपर एक्शन नहीं लेंगे, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आप जानबूझकर इन चीजों को विवाद में लाते हैं। वो बिल्कुल बात उन्होंने ठीक कही है कि कोई विवाद में आता है तो नया छोटा सा एक शगुफा छोड़कर उस सारे के सारे मामले को डाइवर्ट करने का एक प्रयास रहता है। ये तीनों तो उनके करिंदे हैं, इन्होंने तो उन, उनकी जो गेम प्लान है वो मैदान के अंदर क्रियान्वित की है। जो बड़ा प्लान है उसके उस तक पुलिस क्यों नहीं पहुँच रही आज तक?
तो क्या एक एक बड़ा सवाल है, बड़ा सवाल बड़ा सवाल है कि क्या आईपीएल जैसे खेल पे बिल्कुल भारत में, चाहे वो बीसीसीआई इसको ऑर्गेनाइज कर, इसको बैन कर देना चाहिए।
देखिए मैं
अवधेश जी, आपसे पहले जानना चाहेंगे।
नहीं, आईपीएल तो खेल होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन बीसीसीआई इसको बैन नहीं कर सकती है इस समय। जैसा आप जानते हैं, आपकी फिल्मों ने जब आधे अधूरे सेक्स तक को जो है इस समय स्वीकार कर लिया है कि हमारा समाज बदल गया है, क्योंकि वही लोग देश में चेतना बना रहे हैं। प्रचार माध्यम उनके हाथ में है दिलीप जी, उनके हाथ में जो है सत्ता की नीतियाँ हो जाती हैं। तो आप इस समय हम लोग तो चाहते ही हैं, लेकिन जो अभी धर्मानी जी कह रहे हैं, देखिए
इतने करोड़ों लोगों की भावनाओं के साथ इस तरह से खिलवाड़ करके
नहीं खिलवाड़
देश के ऐसे जो देश के गद्दार हैं, जो देश के लिए के लिए जो सबसे वांटेड हैं, ऐसे लोगों की तरफ़ संकेत साफ साफ दाऊद इब्राहिम डी कंपनी के बारे में दिल्ली पुलिस ने संकेत दिए हैं। कहीं ना कहीं मामला बहुत गंभीर है और इस गंभीरता को देखते हुए क्या इस खेल को या ऐसे चीज को ऑर्गेनाइजिंग इस तरह के आईपीएल को बैन क्यों नहीं करना चाहिए?
नहीं, ये तो कहेंगे कि भैया आप तो ऐसे कह रहे हो जैसे सड़क पर एक्सीडेंट हो जाए तो सड़क बंद कर दो, गाड़ी न चले। अभी तो तर्क यही दिया जाएगा। लेकिन मेरा कहना यह है दिलीप जी कि एक मिनट अब खेल को छोड़िए,
नहीं, लेकिन आप देखें इसके इसकी शुरुआत करने वाला एक आदमी जो है देश निकाल, अब देश बस देश से बाहर है।
बिल्कुल उससे नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि आप एक मिनट खेल को छोड़िए। मैं नहीं मानता हूँ कि एकदम से पुलिस ऐसे ही भारत में जितने आतंकवादी हमले होते हैं उसमें आईएसआई मैच फिक्सिंग होगी तो उसमें दाऊद इब्राहिम, मैं उतनी दूर तक जाता नहीं हूँ कि पता नहीं है कि नहीं, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, मैं उस पर जाता नहीं हूँ। मैं ये पूछ रहा हूँ कि इस देश में कानून व्यवस्था कोई है कि नहीं है कि अगर आपके देश में इस प्रकार से सट्टा लगाने पर बैन है, उसमें लाखों करोड़ के सट्टे लग रहे हैं, इनको डूब मरना चाहिए कि नहीं मरना चाहिए? दिल्ली में भी लग रहा है पुलिस कमिश्नर को और हमारे देश के गृह मंत्री को, अन्य राज्यों के पुलिस प्रमुख को, कि वो जाकर के खिलाड़ियों को फंसाते हैं और दाऊद इब्राहिम बाहर से बैठे हुए हमारे देश में spot-fixing करा रहा है, ये राष्ट्र के नाते यहाँ की जो सुरक्षा व्यवस्था जिसके जिम्मे है उसको शर्म भी आती है कि नहीं बोलने में। अगर आप इसको स्वयं भी अगर कानून व्यवस्था का पालन करके पाक साफ करने की कोशिश करें, लेकिन ये दूसरी बात है कि जब सत्ता के लोग ही अपने देश में एक टू जी जो है ये कंपनी को दी जाती है, टू जी वो बिना काम किए हुए विदेश की कंपनी को शेयर बेच के उससे 50 गुना ज्यादा रुपए कमा लेता है और वो कानूनी रूप से मान्य है। तो इस समय तो आपका देश,
नहीं, वो तो कानूनी रूप से मान्य है, मैं तो कह रहा हूँ जो कानूनी रूप से मान्य नहीं है।
लेकिन आईपीएल को तो देखिए, आईपीएल पर को तो बिल्कुल ये खे-, न, मैंने कहा कि ये न खेल है, न मनोरंजन है, न ये व्यापार है, ये म-, आपके अंदर की कामुकता की वासना की, आपके अंदर जो एक निगेटिविटी होती है जिसको हम कई बार बोलते हैं कि हर मनुष्य में एक राक्षसी प्रवृत्ति होती है, उसको उभार करके आपकी जेब से पैसा निकालने का एक, एक, एक सोचा समझा जो है आयोजन है।
नहीं, लेकिन वहाँ तक ये सीमित नहीं है अवधेश जी। आज जिस तरह से जितने पैसे का खेल इसमें आ गया अब जिस तरह के पैसे उसमें लग रहे हैं, जिस तरह से ऑक्शन होता है, जिस तरह के इसमें खरीदे जाते हैं, बेचे जाते हैं, जिस तरह का स्टेक होता है कहीं ना कहीं, और जिस तरह से सारी चीज़ें खुल रही हैं, कभी-कभी खुलती रहती हैं, लेकिन इसे कोशिश किया जाता है कि इसकी सच्चाई कभी बाहर ना आए, क्योंकि उस
ढकने का।
सारी चीजें नहीं खुलेगी दिलीप जी, वो तो तीन चार खिलाड़ी हैं, कैसे फिक्स किया आ गया, इनको थोड़े दिन बैन लग जाएगा।
पर क्या आपको लगता है आगे की चीजें नहीं खुलेंगी? वो धर्मानी जी
नहीं नहीं, सवाल ही नहीं है। जब सारी सत्ता और ताकतवर लोग जो हम लोग जिस, जिस पहलू से चर्चा कर रहे हैं, जि-, जो हमारी आपका ही विषय नहीं है, जो भी देश में सोचने समझने वाले लोग हैं सब इस चीज को समझते हैं, लेकिन ये चीजें होगी नहीं। लेकिन एक और पहलू क्रिकेट में देखिए, धर्मानी जी जैसे कह रहे थे, हमारे देश में एक आदमी सीमा पर लड़ते हुए मर जाएगा तो उसको जो फिक्स है 20-25 लाख रुपया या ज्यादा से ज्यादा राज्य सरकारें दे देंगी, लेकिन एक खिलाड़ी एक मैच खेले या नहीं खेले उसको साल में 5 करोड़ का वेतन, वो रिटायरमेंट पर उसका पेंशन। आप कैसा समाज बना रहे हैं? और मुझे आप बताइए, सचिन तेंदुलकर इस समय भारत के अरबपतियों में शुमार होते हैं, आप इतनी दिन से पत्रकारिता में हैं, ये सब क्या किस कभी इस सबने एक गाँव तक को गोद लिया है कि चलो छोड़ो एक महीने की जो हमारी कमाई है वो हम चल के किसी गरीब गाँव में वहाँ की सिंचाई पर लगा दें, शुद्ध पानी के लिए लगा दें। ये सारे जो खिलाड़ी भी हैं जिनको आप कहते हैं कि हमारे राष्ट्र के आइकन हैं, ये भी तो उसी मौज मस्ती और पैसा बनाने में लगे हुए हैं। ये कैसे आइडियल हो सकते हैं? लेकिन चूँकि आपने उदारीकरण के बाद एक समाज को ऐसा आप कह रहे हैं कि ये विकृत है और हमारी भावनाओं का शोषण, वो इन्हीं प्रकार की भावनाएँ क्रिएट कर दिया है कि उनको सपोर्ट मिलता है।
जी ठीक ठीक, अवधेश, अवधेश जी मैं आपके पास आता हूँ।
और हम मीडिया में
धर्मानी जी, क्या ये समय आ गया है जब इसको, इस खेल, ऐसे खेल को, ये खेल जो खेल क्रिकेट नहीं है, जो खेल मनोरंजन नहीं है, जो खेल पैसों का,
बैन के लगा जो आप पूछना चाह रहे हैं, देखिए मेरे को मेरे को ये लगता है कि जो आप बात कहना चाह रहे हैं, जो पूछना चाह रहे हैं, आप किस किस चीज को बैन करेंगे?
आईपीएल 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 जो है वो आपको नज़र आ रहा है, क्योंकि ये एक ऐसी क्रिकेट से हाँ नहीं, ये ये यहाँ तक ठीक है, लेकिन उसके बाद इतने ज़्यादा बहुत बहुत सारे क्षेत्र हैं जिसमें इस तरह का नंगा नाच हो रहा है।
कम से कम इस बहाने कम से कम जो नज़र आ रहा है उसको तो देखें।
जिस तरह जिसमें लेकिन लेकिन जो सामने चीज़ नज़र आ रही है, मुझे लगता है कि इसके ऊपर तुरंत कहीं ना कहीं प्रभावी अंकुश लगाने की आवश्यकता
बहुत सारे क्षेत्र हैं, लेकिन आप ये देखें, ये तो सामने सामने कौन लगाएगा? जिस तरह से सत्ता के लोग उसमें खुद घुसे हुए,
बात तो वही आ गई ना,
नहीं, किस चीज़ पर अंकुश?
वही वो कौन लगाएगा?
बात वही आ गई ना।
नहीं नहीं, किस चीज़ पर अंकुश?
अभी हम अभी जो बात अवधेश जी कह रहे थे, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमने, हमें ये चीज़ माननी, हम अपनी बातों में भी मान लेते हैं कि जब सत्ता बिल्कुल साथ में बैठी है, खड़ी है, तो आप कैसे बैन लगाएँगे? आप अभी सीबीआई की भी कभी बात आती है या किसी और स्कैम की बात आती है, हम कहते हैं कौन करेगा? वो एक दूसरे पर आरोप लगाए जाते हैं, आप भ्रष्ट हैं, हमारे ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप मत लगाइए, ऐसी बातें शुरू हो जाती हैं। आखिर जब तक इस समाज में पूरी चेतना नहीं आएगी, जिस प्रकार कुछ इश्यूज के ऊपर लोग सड़कों पर आते हैं, उस इशू पर तात्कालिक रूप से
क्या आप खेल देखने वाले स्टेडियम छोड़ के सड़कों पे आए?
मुझे नहीं आएँगे। और इसीलिए मैं एक बात कह रहा हूँ कि आप जितनी मर्ज़ी यहाँ चर्चा कर लें, इस आईपीएल को बैन ना कोई करेगा, ना करने की इसमें किसी में क्षमता है, क्योंकि ये उस स्तर पर पहुँच चुका है जहाँ पर यंगस्टर जो है,
जी। चलिए, बैन मैं बहुत आगे की बात कर रहा हूँ, मैं पूछता हूँ कि क्या आपको लगता है कि इसकी, इसमें जाँच, प्रभावी जाँच इसका करके उन लोगों तक पहुँचा जाएगा जो लोग वास्तव में जो करवाते हैं?
इस पर प्रभावी अंकुश की आवश्यकता है। वास्तव में इसके पीछे बिल्कुल बिल्कुल उस तक पहुँचना आवश्यक।
तो वो तो जि, जिस दिन ये हो जाएगा आपकी इच्छा की अपने आप पूर्ति हो जाएगी आईपीएल बंद हो जाएगा इसलिए होने ही नहीं देंगे। लेकिन आप जो कर रहे हैं मेरे हिसाब से तो तत्क्षण इसको बंद करना चाहिए। और ऐसे नहीं होगा तो इसका तरीका यही है कि भाई हम लोगों का जो काम है कि इसके विरुद्ध एक जन चेतना जगाना चाहे लेखन के मीडिया के माध्यम से जनता अगर इनके खिलाफ खड़ी हो तभी ये सब मानेंगे और डर से बंद कर देंगे।
नहीं अवधेश जी, अवधेश जी इसमें, अवधेश जी इसमें एक एक चीज मैं आपको बता दूँ, जो ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि आज रिक्शा वाला जो गरीब है वो
ये ये बड़ा सवाल अवधेश जी है।
वही तो मैं कह रहा हूँ।
भी, वो मैं कुछ और बता रहा हूँ, मेरा ये कहना है कि वो भी आईपीएल मैच में ये फिक्सिंग के अंदर पैसा लगाने में, सट्टा लगाने में आगे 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 बढ़ रहा है।
इंटरेस्ट लेता है बढ़ रहा है।
और ये जो स्थिति बन रही है ये पूरे समाज में बन रही है। मुझे लगता है कि ये जो एक कंपेन है, इस कंपेन को चलाने के लिए जो इच्छा शक्ति चाहिए, उस वो अभी समाज में ऐसा वर्ग मेरे को नजर नहीं आ रहा कि वो ऐसी इच्छा शक्ति।
नहीं नहीं, वो आप आपका नहीं सबकी हम मेरी भी यही समझ है लेकिन रास्ता वही है।
लेकिन क्या क्या अवधेश जी?
क्योंकि क्योंकि आईपीएल जैसे आयोजन ने अपना समर्थन वर्ग पैदा किया है लोगों को लगता है खेल है मनोरंजन हो रहा है। अरे जब जो जैसे स्वादिष्ट सब्ज़ियाँ आपको खिलाई जाए जिसमें या मीट मछली खिलाई जाती है जिसमें कि चटकारे लेकर के आपका स्वास्थ्य कितना भी खराब हो लेकिन जीभ को स्वाद लगता है हम उसको पसंद करते हैं।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
वैसे ही ये सब चीज़ें हैं कि आपके लिए भले खराब हो लेकिन सामान्य मनुष्य को ये आकर्षित करती हैं और उसका ये सब लाभ उठा रहे हैं जिसको वो शोषण कर रहे हैं। मैं तो कह रहा हूँ कि ये बिल्कुल एक लूट है ये।
लेकिन लूट को बंद भी तो करना पड़ेगा।
करना पड़ेगा, इसके लिए हमारा देश लूटा जा रहा है। ये आईपीएल जैसा आयोजन जिससे अब मैं पूछ रहा हूं ना, यहाँ के नेताओं से पूछना चाहिए कि भाई आईपीएल से इस देश को लाभ क्या है और
लेकिन सवाल यह है कि जब
मुझे
किसको लाभ है।
हमारे देश के निर्णय करने वाले कई देश के कई बड़े नेता आज बीसीसीआई में हैं या बीसीसीआई के कई अन्य जो चैप्टर स्टेट जी।
लगता है अगर आप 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 जो बात नहीं, दिलीप जी दिलीप जी, इसमें इसमें मैं एक बात नहीं नहीं दिलीप जी, मुझे लगता है इसमें जो आप बात कहना चाह रहे हैं, इसका अगर आप सबसे पहला कदम उठाना चाहते हैं, अगर इस देश में फिक्सिंग बंद करवाना चाहते हैं, तो जितने भी नहीं नहीं, मैं मैं कुछ और मैं मैं कुछ और कह रहा हूं, आप आपको मैं ये बताने जा रहा हूं कि जो जितने भी खेल के एसोसिएशन है, संस्थाएं हैं, उनमें सिर्फ खिलाड़ी ही उनके मैनेजमेंट में रहे, पूरी तरह से पॉलिटिशियंस का बैन कर दीजिए, आपको नजर आएगा कि फिक्सिंग जो है कितनी
नहीं, लोगों के साथ भावना के खिलवाड़ करने वाले लोगों को किस तरह से?
नहीं, इससे तो मैं सहमत नहीं होऊंगा।
कहां कहां पहुंच कहां पहुंचती है।
न न न न देखिए, प्रशासनिक स्थितियां, समाज को समझने वाले प्रशासन में किसी खिलाड़ी का रहना आवश्यक नहीं है, वो भी रहें, लेकिन समाज से अच्छे लोग जो कि खेल को सही भावना से प्रस्तुत करा सकते हों, जिनको समझ है कि समाज को कैसी प्रतिस्पर्धा चाहिए।
अवधेश जी, आपके सामने इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का क्या हाल है?
नहीं, ठीक है, मैं मानता हूं वो सब है, लेकिन ये जो हर समय होता है ना कि भाई सारे राजनीतिक खराब है, इससे भी मैं इस समय धर्मानी,
नहीं, वो ठीक है आपकी बात, लेकिन
मैं
हाँ वो मैं उससे
कहीं
तो कहता हूं अवधेश जी, मैं ये पूछना चाहता हूं, जो अच्छे राजनेता आज खराब अगर नहीं है तो अच्छे होंगे, और अगर वो अच्छे हैं
सहमत नहीं हूं। नहीं नहीं, वो सुधार, दिलीप जी, अगर उसमें गड़बड़ी है तो सुधार उसके अंदर से ही होगा। ये नहीं हो सकता है कि संसदीय लोकतंत्र में आप बिल्कुल राजनेता को और नेताओं मैंने राजनीति में सक्रिय रखने वाले लोगों को बाहर करके किसी संस्थान को करें, इससे मैं कतई सहमत नहीं हो सकता हूं। गड़बड़ियां उसमें ज्यादा पैदा हुई हैं, उसको इसलिए कह रहा हूं कि जड़ तो वहां है। आज ये फिक्सिंग जो है, इसको लोग कह रहा है जैसे छोटा सा बुकीज लेके अपराध कर लिया। <laughs> मैं, मैंने आज एक, एक, एक लाइन और बोलता हूं, बड़ा आनंद।
नहीं, एक बड़ा सवाल ये नहीं है कि तीन सवाल अवधेश जी, ना तो ये सिर्फ ग्यारह बुकी जिसमें शामिल है और ना सिर्फ तीन खिलाड़ी शामिल है।
चालीस खिलाड़ी शामिल हैं, चालीस के ऊपर।
मैं जो गिरफ्तार नहीं नहीं मैं जो कह रहा हूं, जो तीन गिरफ्तार हुए हैं खाली वो शामिल नहीं है, इसकी पूरी की पूरी एक व्यवस्था है और वो उस व्यवस्था में कहीं ना कहीं जो लोग अंदर हैं और जो बाहर से इसमें काम कर रहे हैं उनकी मिली, मिली भगत है।
नहीं, वहां लोगों को मालूम भी रहता है, अगर दो चार दिन आप उनकी पार्टियों में जाएंगे, गपशप करेंगे ना, तो उनको मालूम भी रहेगा कि ये ओवर फिक्स था, अरे ये पैसा ज्यादा ले लिया, ऐसे भी टॉक करते हैं। मेरा कहना, आज सुबह हमसे किसी ने फोन इन लिया तो मैंने कहा कि ये आईपीएल में मैच फिक्सिंग की बात वैसे ही है जैसे कोई वेश्यालय में जाए और उस पर ये आरोप लगे कि अरे तुम वेश्या के पास सेक्स करने गए थे। जैसे कोई शराब के दुकान में वो बियर बार में जाए और कहा जाए कि अरे तू बियर बार में शराब पीने गए थे। अरे भैया, जब जब ये बियर बार में शराब ही है, वेश्यालय में सेक्सी बिकता है, तो वहां आदमी करने क्या जाएगा? तो आईपीएल उसी प्रकार का आयोजन है, वहां मैच फिक्सिंग न होना आश्चर्यजनक हो सकता था, न होना स्वाभाविक हो सकता था। अपने को बेच के अधिक से अधिक जो है पैसे कमाना, यही तो आदर्श और प्रेरणा आईपीएल में है, तो उसमें दूसरा कोई करेगा क्या?
लेकिन इसको बीसीसीआई क्या इस चीज को जो देश की ji,
Who is BCCI and who are running BCCI? भाई वो सारे जो हैं इस समय जो भी खलनायक थे हमारे देश में इस समय नायक बन गए हैं। रामचंद्र का गोपी फ़िल्म का गीत आपने देखा होगा। रामचंद्र कह गए सिया से एक दिन कलयुग आएगा, हंस चुनेगा दाना दुमका, कौआ मोती खाएगा।
तो आप ये स्वीकार करते हैं ना कि अब हंस जो है वो दाना वो वो नहीं चुगेगा, बाकी जो है कौवा ही दाना चुगेगा, ये मानते हैं ना आप?
बिल्कुल चूक रहा है, वो स्थिति आ गई है।
तो आप एक तरफ़
लेकिन अवधेश जी ये लोकतंत्र है और इस लोकतंत्र में लोगों के पास जो ताकत है, जो लोग जी
सर सर हमारे देश में केवल तंत्र रह गया है, ध्यान से देखिएगा तो इसमें से लोक का तत्व गायब हो गया है। ये नाम के लिए लोकतंत्र है, इसीलिए सारी समस्या हो रही है और लोक रुचि को विकृत कर दिया गया है, ये भी समझ लीजिए, ताकि उसको भी सत्य नहीं दिखाई दे।
नहीं, आप आप इसका समाधान नहीं बता पा रहे हैं।
जैसे पुराने नहीं, ये एक लाइन मैं अब समाधान तो है, समाधान है जनता में चेतना जगा करके, उसके अलावा कोई समाधान ही नहीं है, उसमें समय लगेगा।
क्या?
इसके विरुद्ध खड़ा होना, जैसे आजादी की लड़ाई में लोग बलिदान चढ़े थे, ये दूसरी आजादी
नहीं, क्या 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 बैन करना, बैन करना सबसे पहला बैन किया जाए, जांच किया,
बैन किया नहीं जा सकता।
की लड़ाई होगी देश की।
जा, जाँच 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 इसको निष्पक्षता से इसकी जाँच हो, इसको बैन किया जाए।
देखिए जाँच इसकी, ये निष्पक्षता से जाँच संभव नहीं है। हम लोग तो मानते हैं आईपीएल खत्म हो, लेकिन जो आप चाह, अगर
अगर बीसीसीआई नहीं कर सकती है तो भारत के सरकार को इसको बैन नहीं करना चाहिए क्या?
भारत के सरकार में आप समझिए कि इसके अध्यक्ष तो भारत के सरकार में मंत्री हैं, कांग्रेस के रणनीतिकार हैं, प्रधानमंत्री के सलाहकार हैं, और उनसे जो उनके मित्र हर एक पार्टी में हैं। ये कैसे, इसीलिए तो कह रहा हूं कि हर साख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा।
विपक्ष के नेता हैं।
आईपीएल जो है ये खेल कैसे है, हम लोग कह रहे हैं कि भैया जाँच करके मैच फिक्सिंग, spot-fixing बंद करा दो, फांसी चढ़ा दो चार पांच खिलाड़ियों को, और बाकी जो करोड़ों अरबों डकार रहे हैं, लूट रहे हैं, वो आराम से बैठे रहे।
क्या लोग मैच देखना बंद कर दे?
ये हो जाए तो अपने आप लोग अगर करने लगे ऐसा,
जिस तरह से चीजें हो रही है, मुझे लगता है कि अगर,
देखिए
हम तो, मैं तो,
अगर सरकार नहीं कर, आप कहते हैं सरकार कुछ नहीं कर पाएगी,
देखिए मैं, मैं मुझे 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 लगता है कि
मैं तो मैं इस Jain Tv के, मैं इस Jain Tv के माध्यम से तो कम से कम जहाँ तक हमारी पहुँच है, मैं ये देश के लोगों से आह्वान करूँगा कि ये लूटने वाले हमारे आपके बच्चों को परिवार के अंदर वासना, सेक्स, बेईमानी, लूट पैदा करने वाले इस खेल के बहिष्कार का आह्वान करो, इसके विरुद्ध संघर्ष करो।
सरकार में सत्ता में बैठे लोगों का इसमें साठगांठ है।
और आईपीएल ही नहीं, इस प्रकार की
अगर बैन नहीं तो क्या पब्लिक को बायकॉट करने की आप बात कर रहे हैं धर्मानी साहब?
बाइकॉट भी करना चाहिए, विरोध भी
सेल्फी बायकॉट अगर क्या
देखिए देखिए मुझे लगता है कि अगर ये स्थिति हो जाए तो चीज़ें अपने आप बदल जाएँगी।
करना चाहिए।
पर जो बार मैं वही बात कह रहा हूँ कि जो एक रूप एक रूप स्वरूप दिखा दिखा
बैन नहीं, जाँच, जाँच, जाँच से पहले क्या आज लोगों को इसको बायकॉट करना चाहिए?
बिल्कुल बाइकआउट अगर कर सके, लेकिन होगा नहीं ना।
नहीं हो नहीं हो, हम लोग आह्वान तो कर सकते हैं।
आप बात वो करिए। देखिए मैं मैं आपको जो बात बताना चाह रहा हूँ, मैं मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ अवधेश जी, उसमें यह है कि प्रैक्टि, प्रैक्टिकल चीज़ क्या है।
धर्मानी जी आप उसमें नहीं नहीं नहीं, अरे आप इस पर क्यों जाते हैं कि होगा कि नहीं होगा?
होना तो यही चाहिए ना, हम लोग इस पर डिस्कशन कर बात कर रहे हैं कि देश की लोगों के जिनके अंदर भी विवेक और चेतना है, अपने स्तर पर तो करें इसके बहिष्कार का आह्वान आईपीएल का।
आईपीएल जैसी गेम तो पूरी तरह से बैन होनी ही चाहिए। आईपीएल का तो मैंने बताया ना शुरुआत,
अगर बैन जो कह रहे हैं कि चूँकि सरकार सत्ता के रसूख वाले लोग इसमें जुड़े हुए हैं इसलिए सरकार इसको बैन नहीं कर सकती है, लेकिन लोगों के हाथ में रिमोट है, इसको बायकॉट तो कर सकता है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, इसकी शुरुआत होनी चाहिए।
लोगों के हाथ में रिमोट है, लेकिन लोगों की जो प्राथमिकताएँ हैं उसमें उसमें मनोरंजन है शामिल, और इसलिए लोग इधर को जैसे कहा ना विकृत रूप से उसको प्रेजेंट किया गया
वो मनोरंजन है।
सर कितने लोग जाते हैं?
है, और अगर लोग इससे अवेयर हो जाएं, उनके उनके साथ धोखा हो रहा है और लोग इसका बायकॉट करें, तो
अरे कुल के
जी
मुझे लगता है कि आने वाले समय में आईपीएल अपने आप बंद हो जाएगा।
हम तो मैं तो आह्वान कर रहा हूं दिलीप जी आपके अपने इस Jain Tv के माध्यम से कि जो जहां सुन रहे हैं इस पर विचार करें कि हमारे देश का लाखों करोड़ रुपया लूट करके और हमारे अंदर एक उन्माद, एक उत्तेजना केवल पैदा की जा रही है। क्या ये खेल है? नहीं है तो जनता फैसला करे कि इसके साथ क्या व्यवहार करना है। लोग जरा सोचें इस पर।
जी चलिए अवधेश जी बहुत बहुत धन्यवाद, धुरवानी जी बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।